गुड इवनिंग फ्रेंड्स, ये khortha का सेकंड पार्ट है। आज हम लोग देखेंगे संज्ञा के मुख्य रूप से कितने भेद होते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, संज्ञा के पांच भेद होते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। पहला है जातिवाचक संज्ञा, इसको बोला जाता है जातिवाचक संज्ञा। दूसरा वो होता है व्यक्तिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है, समूहवाचक संज्ञा, गोठवाचक संज्ञा, फिर द्रव्यवाचक संज्ञा, वस्तुवाचक संज्ञा, इसको वस्तुवाचक संज्ञा संज्ञा बोला जाता है। भाववाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। अब देखेंगे फ्रेंड एक एक करके सबका हम लोग एक्सप्लेन एक्सप्लेनेशन में देखेंगे सबका। जातिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? तो जातिवाचक संज्ञा khortha में कहा जाता है फ्रेंड, किसी वस्तु या प्राणी की संपूर्ण जाति का बोध कराने वाले जातिवाचक संज्ञा कहे जाते हैं। मनुष्य हो गया एग्जाम्पल, घर हो गया, नदी हो गया, तो ये आपका जातिवाचक संज्ञा है। अब जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत निम्नलिखित शब्द जो शामिल हैं, निम्नलिखित चीज़ वस्तुएं जो शामिल हैं वो है पशु पक्षी, कीट पतंगों के नाम, जैसे गाय हो गया, घोड़ा हो गया, खटमल हो गया, घोड़ी हो गई। फल में सब्जी, फल, सब्जी और फूल के नाम जैसे आम, जामुन, भिंडी, गेंदा। पहनने ओढ़ने बिछाने आदि के नाम जैसे कमीज हो गया, पैंट, धोती, तोराक, है ना, तकिया, तोशक, गहना, बरनी, पेछौरी, ठीक है। घरेलू सजावट की सामग्री, अलमारी, कुर्सी, टेबल, पंखा, सवारियों के नाम, रेल, मोटर साइकिल आदि। संबंधियों के नाम, बहन, भाई, सास, जेठ आदि। व्यावसायिक पदों या पदाधिकारियों के नाम, दर्जी, धोबी, मंत्री, बीडीओ, राज्यपाल। तो ये सब फ्रेंड्स जातिवाचक संज्ञा के बेस्ट एग्जाम्पल हैं। तो अगले हम आगे चलते हैं, आगे देखते हैं फ्रेंड व्यक्तिवाचक संज्ञा, इसको व्यक्तिवाचक संज्ञा भी कहा जाता है khortha में। जिस संज्ञा से किसी एक वस्तु या व्यक्ति का बोध हो उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। इसका उदाहरण है श्रीनिवास पानुरी, ए के झा, रांची, हिमालय, गंगा आदि। व्यक्तिवाचक संज्ञा में निम्न नाम समाविष्ट किए जा सकते हैं। व्यक्तियों के नाम जैसे हो गया श्रीनिवास पानुरी, ए के झा इत्यादि। नदियों के नाम हो गए दामोदर नदी, बराकर नदी, गंगा नदी आदि। ठीक है फ्रेंड, झीलों में हम इसको बता सकते हैं, झीलों और डैमों के नाम में Tenu dam, Tilaiya dam, Maithon dam. ठीक है फ्रेंड्स, गांव के नाम में हम लोग बता सकते हैं जैसे कोठार हो गया, चेटर हो गया, गोला हो गया और मांझी, कसमार, बालीडीह, ठीक है। नेक्स्ट है शहरों के नाम में रांची, टाटा, धनबाद, जम आपका बोकारो। समुद्रों के नाम में हिंद महासागर, अरब महासागर, है ना, तो ये सब हम लोग देख सकते हैं। अरब सागर। पहाड़ों के नाम में देख सकते हैं लुंगू, लुगू, डोमरी, पारसनाथ आदि। सड़कों के नाम में देख सकते हैं Grand Trunk Road, N H thirty three, N H two. तो ये सब जो है बेस्ट एग्जाम्पल है आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा के। ठीक है फ्रेंड, महादेशों के नाम में एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया आदि। देशों के नाम में भारत, चीन, जापान, अमेरिका आदि। राज्यों के नाम में झारखंड, उड़ीसा, है ना। पुस्तकों के नाम पे रामचरितमानस, सूरसागर आदि। तो ये सब आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा के बेस्ट एग्जाम्पल है फ्रेंड्स। आगे देखेंगे फ्रेंड्स, आगे है फ्रेंड्स पर्व त्योहारों के नाम में करम, सोहराय, सरहुल, जितिया आदि। ग्रहों के नक्षत्रों के नाम में रोहिण, रोहिण, पुष्य, पुख, शनि ग्रह, शुक्र ग्रह आदि। महीनों के नाम में चैत, वैशाख, जेठ, जनवरी, फरवरी आदि। दिनों के नाम में सोमवार, मंगलवार आदि। नोट यहाँ पे एक दिया हुआ है, नोट में देख सकते हैं फ्रेंड, जातिवाचक की तुलना में व्यक्तिवाचक का दायरा बहुत छोटा होता है। यानी जातिवाचक और व्यक्तिवाचक की तुलना करें तो जातिवाचक की तुलना में जो है व्यक्तिवाचक बहुत ही छोटा होता है। ठीक है फ्रेंड, जातिवाचक कहने से उसकी पूरी जाति का बोध होता है, लेकिन व्यक्तिवाचक कहने पर किसी एक व्यक्ति का बोध होता है। फ्रेंड, जैसे जातिवाचक में पूरे किसी जाति या पूरे समुदाय की बात होता है उसमें, पर व्यक्तिवाचक में बात व्यक्तिवाचक में किसी एक खास व्यक्ति की बोध होता है। ठीक है, जैसे लड़का शब्द हमें पूरे लड़का जाति का बोध कराता है, लेकिन लड़का का अगर नाम राम है तो राम नाम हमें किसी एक व्यक्ति विशेष के नाम का बोध कराता है। अगर हम लेखक कहते हैं तो ये जातिवाचक संज्ञा है। अगर लेख हम लेखक का नाम श्रीनिवास पानुरी कहेंगे तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड, जातिवाचक संज्ञा मतलब क्या हो गया, लड़का जातिवाचक हो गया। अब किसी का नाम ले लेंगे तो वो व्यक्तिवाचक हो जाएगा। ठीक है, जिस प्रकार अगर हम देश कहेंगे तो ये जातिवाचक संज्ञा है, लेकिन अगर हम भारत कहेंगे तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। ठीक है फ्रेंड्स, देश में सारे देश आ जाएंगे, लेकिन भारत कहेंगे तो भारत किसी एक कोई खास देश का नाम है, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा भारत।
इसी प्रकार अगर हम पहाड़ कहेंगे तो जातिवाचक संज्ञा होगा, लेकिन अगर हम पारसनाथ कहेंगे तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा। फ्रेंड नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड, आगे है फ्रेंड समूहवाचक संज्ञा, जिसे हम लोग khortha में गोठवाचक संज्ञा भी कहते हैं। जिस संज्ञा से वस्तु अथवा व्यक्ति के समूह का बोध होता है उसे समूहवाचक संज्ञा कहा जाता है। जैसे वस्तुओं का समूह गुमछा हो गया, कुंज हो गया, गौद हो गया। व्यक्तियों का समूह पेठिया बाजार जिसको कहा जाता है, गोठ कहा जाता है, भीड़ भीड़, सेना, सभा, दल, गिरोह, मेला, जतरा। द्रव्यवाचक संज्ञा किसे कहते हैं फ्रेंड्स? द्रव्यवाचक को वस्तुवाचक संज्ञा भी कहा जाता है, वस्तुवाचक संज्ञा khortha में कहा जाता है। वैसी वस्तुएं जिन्हें नापा तोला जा सकता है इस संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। ठीक है फ्रेंड, जैसे हम नाप सकते हैं, तोल सकते हैं, जिसका वजन कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं फ्रेंड्स, वो इसी में आता है। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे यहाँ पे इसे नाप सकते हैं और तोल सकते हैं फ्रेंड्स। ठीक है, काउंटिंग इसमें नहीं आएगा। सोना, चांदी, लकड़ी, पीतल, घी, पानी, तेल, लोहा, तांबा, ये सब जो है फ्रेंड आपका द्रव्यवाचक संज्ञा में, वस्तुवाचक संज्ञा में आता है। अब भाववाचक संज्ञा है फ्रेंड्स, भाववाचक संज्ञा किसे कहेंगे? भाववाचक संज्ञा जिन शब्दों से किसी प्राणी, किसी प्राणी या पदार्थ के गुण, भाव अथवा वास्तव स्वभाव के अवस्था के बोध होता है या जिसे हम देख या छू नहीं सकते लेकिन महसूस कर सकते हैं, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण बुढ़ापा, बुढ़ारी, गिदराली, मुखराली, मूर्खाली, मूर्खाई, है ना, पंडिताई, पाड़ेगिरी। तो ये सब जो है आपका भाववाचक है। भाववाचक संज्ञा बनाने के नियम है। जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक कैसे बनाएंगे? जातिवाचक बूढ़ा हो गया तो उसका बुढ़ारी हो जाएगा आपका जातिवाचक भाववाचक संज्ञा। ठीक है फ्रेंड, गीदर का गिदराली हो जाएगा, पंडित का पंडिताई और पांडेगिरी हो जाएगा, मानुष का मुनसाली मुनसई, बाभन का बभनई और बभनौती। तो ये सब आपका हो गया जातिवाचक से भाववाचक संज्ञा में जो शब्द बने हैं उसके एग्जाम्पल हो गए। ठीक है फ्रेंड, आगे फ्रेंड सर्वनाम से जो शब्द बने हैं, आपन से अपनौती होता है, क्रिया से जो <clears throat> सर्वनाम से जो है आपका भाववाचक में गया है, आपन से अपनौती, क्रिया से जो बनता है फ्रेंड, जैसे काटे कटाई, छापे छाप, नापे नपेक नाप, देखे देखौती, बनवे बनवौती। ठीक है फ्रेंड्स, फिर विशेषण से जो बनते हैं गरीब गरीबी, बीमार बीमारी, अच्छा अच्छाई, गर्म गर्मी। क्रिया विशेषण से जो बनते हैं फ्रेंड, फटफट से फटफट फट फदिया, ठीक है, हड़बड़ से हड़बड़िया, फटफट से फटफटिया हो जाएगा फ्रेंड्स, और हड़बड़ से हड़बड़िया, कचकच से कचकचिया, फिर यव यव से बनेगा फ्रेंड, सबास से शाबाशी, वाह वाह से वाहवाही, व्यक्तिवाचक संज्ञा से जातिवाचक संज्ञा, पानुरी जी khortha साहित्य के वाल्मीकि हकई लागत, ठीक है। तो व्यक्तिवाचक से हम जातिवाचक कह सकते हैं। जैसे पानुरी जी ये व्यक्तिवाचक होंगे, लेकिन इनका जो khortha के साहित्य के वाल्मीकि कहल जाए, ठीक है। तो इसमें हम लोग इसको बता सकते हैं। नेक्स्ट है नोट में यहाँ पे देखिए, वाल्मीकि एक नाम आनी व्यक्तिवाचक है, लेकिन वाल्मीकि विद्वानों कवियों के समुदाय विशेष का एक बोधक है। तो ये जातिवाचक में विद्वान मतलब जातिवाचक हो गया, ठीक है। यहाँ पे किसी समुदाय के बारे में बताया गया। दामोदर झारखंड गंगा हकई, तो दामोदर नदी जो है फ्रेंड वो झारखंड का गंगा कहा जाता है, ठीक है। इसका मतलब यही हुआ। तो नोट में यहाँ पे दिखाया गया गंगा व्यक्तिवाचक संज्ञा है, ठीक है, क्योंकि किसी खास नदी का नाम है फ्रेंड्स, लेकिन यहाँ गंगा एक पवित्र नदी का बोधक भी है, ठीक है। जिस प्रकार गंगे बड़े व्यापक रूप से पवित्र और धार्मिक रूप से महत्वपूर्ण मानी जाती है, उसी प्रकार दा-, दामोदर नदी झारखंड में भी पवित्र और धार्मिक रूप से महत्वपूर्ण मानी जाती है। कहने का मतलब है फ्रेंड कि गंगा एक बड़ी व्यापक नदी है, ठीक है, तो पूरे देश के लिए है, लेकिन दामोदर नदी जो है आपका झारखंड में उसी तरह व्यापक है और वो भी जो है गंगा नदी की तरह झारखंड में फेमस है। तो इससे हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि व्यक्तिवाचक कैसे होता है और यहाँ पे आपका जातिवाचक कैसे होता है, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड आज से ये वीडियो आपको कंटिन्यू मिलेगा khortha का, और मैथ का भी वीडियो आपको कंटिन्यू मिलेगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो। और आपको पता होगा कि लैब असिस्टेंट का एग्ज़ाम जो है आपका से-, सात दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है, जो दस दिसंबर तक चलेगा फ्रेंड। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करें और दूसरे की बातों पे ध्यान ना दें, ठीक है। Thank, thank you, have a good day, good night.